नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋषभ, एक बार फिर स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल पे और आज आपके सामने मैं बताने वाला हूँ पुदीने के प्लांट के बारे में। गाइस, जो मिंट का प्लांट होता है, पुदीने का प्लांट होता है, उसको हम कैसे एक पॉट में ग्रो करें। सबसे पहले मैं आपको अपने मिंट का प्लांट दिखा देता हूँ, कितना हेल्दी देखिए, कितना प्यारा और कितना हेल्दी है। काफ़ी अच्छे से ये ग्रो हो रहा है। इसकी ग्रोथ रेट आप देखिए, काफ़ी अच्छे से ग्रीन मतलब अच्छा ग्रो कर रहा है। इधर भी है, बहुत सारे हैं मेरे पास। तो सबसे पहले मैं इसको ग्रो करना बताऊँगा, कैसे आप इसे ग्रो कर सकते हैं। चलिए मैं ग्रो करना आपको सिखाऊँगा। सबसे पहले आप मैं पॉट की बात कर लेता हूँ, ठीक है। पॉट की बात कर लूँ तो यहाँ पे मेरा एक टब लगा, टूटा सा टब था, ये देखिए पूरा टूटा हुआ है टब। एक्चुअली ये फेंकने वाला टब था, बट मैंने इसमें मिट्टी डाल के और इसमें पुदीना लगा दिया और नीचे ड्रेनेज सिस्टम भी बना दिया है, इसके नीचे ड्रेनेज सिस्टम भी है। और ये पॉट थोड़ा सा चौड़ाई ज़्यादा है और गहराई कम है, तो पुदीना हुआ, धनिया हुआ, जितने भी लीफी वेजिटेबल्स हैं उसके लिए <clears throat> ये प्लांट ऐसे, ऐसे इस टाइप का कंटेनर सही होता है। तो ये रहा मेरा प्लांट्स कंटेनर के बारे में। लाइट एंड लोकेशन की अगर मैं गाइस बात कर लूँ तो लाइट एंड लोकेशन जो होता है पुदीने का, जो लाइट एंड लोकेशन होता है वो जो होता है वो मतलब बहुत ज़्यादा सनलाइट इसको नहीं पड़ना चाहिए और बहुत ज़्यादा डार्क प्लेस में भी नहीं रखना चाहिए। आप ऐसा जगह पे रखें जहाँ दो से तीन घंटे की सफिशियंट धूप आए, बहुत ज़्यादा धूप जरूरत नहीं है तीन घंटे की। तो यहाँ देखिए मेरे प्लांट्स पे हैं, यहाँ हालात तो आता है यहाँ पे ज़्यादा धूप है, बट ये प्लांट्स हैं, चारों तरफ से प्लांट्स गिरे हुए हैं तो थोड़ा सा कम धूप आता है। जैसे चारों तरफ से देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़े से प्लांट्स हैं, इधर भी प्लांट्स, इधर भी प्लांट, तो ये बीच में लगा हुआ है तो काफ़ी सही ग्रोथ कर रहा है और काफ़ी ग्रीन भी है और काफ़ी ग्रोथ भी इसकी अच्छी हो गई। ये मॉर्निंग ग्लोरी से गाइस मैं परेशान हो गया हूँ। ये देखिए चारों तरफ मेरी मॉर्निंग ग्लोरी, मॉर्निंग ग्लोरी, मतलब हर पौधों में मॉर्निंग ग्लोरी निकल गई है। इसके लिए मुझे पता नहीं क्या मैं डेली उखाड़ के फेंकता हूँ, बट डेली ये ग्रो हो जाता है। तो मॉर्निंग ग्लोरी जो होता है ना वो बहुत बेकार चीज़ होता है। और इसके सीड्स देखिए आप कितने ज़्यादा हैं, मतलब गिर गिर के मतलब चारों तरफ ये पौधे निकल रहे हैं मॉर्निंग ग्लोरी के। मैं परेशान हो गया हूँ मॉर्निंग ग्लोरी से, तो मैं तभी भी डेली निकालता रहता हूँ। देखिए फिर भी ये जर्मिनेट हुआ। इसके सीड्स देखिए ये पड़े हुए हैं, इसके सीड्स आपको दिख रहे हैं, ये सीड्स हैं, ये छोटे छोटे ब्लैक कलर के ये सीड्स हैं। ये देखिए निकल रहा है अभी मॉर्निंग ग्लोरी का। मेरे पास पौधे मुझे नहीं चाहिए, मेरे पास बहुत सफिशिएंट मॉर्निंग ग्लोरी के पौधे हैं, अब मुझे नहीं चाहिए हर गमलों में, क्योंकि डबल अगर हम ग्रोथ कर देंगे तो प्लांट जो है ना अपना न्यूट्रिएंट्स अच्छे से नहीं ले पाएगा। तो आप कोशिश ये कीजिए कि एक पॉट में एक ही पौध प्लांट्स लगाएं तो ज़्यादा सही है। तो ये रहा मेरा प्लांट्स के बारे में। लाइट लोकेशन की मैंने बात कर ली, वाटरिंग की बात कर लूँ तो बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं करेंगे आप, बस इसकी मिट्टी को हल्का मॉइस्ट रखेंगे, मतलब ड्राई नहीं होना चाहिए। बेसिकली मॉइस्ट, जैसे मेरी मिट्टी अभी मॉइस्ट है, ड्राई नहीं है, मॉइस्ट है। और ओवर वाटरिंग भी नहीं है, जैसे over watering in the sense जैसे कोई पौधों में ओवर पानी ठहरा नहीं रहना चाहिए, पानी निकल जाना चाहिए। थोड़ा सा इसका मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन बनाएंगे, नीचे थोड़ा सा पत्तल वत्तल रख के, फिर थोड़ा सा आप बालू रखे, क्योंकि मिट्टी सारा पानी निकल ले और मिट्टी हमें हर वक्त थोड़ी सी नमी बनाए रहे, मिट्टी हल्का सा मॉइस्चराइज रहे, मॉइस्चर उसके अंदर एकोमुलेशन रहे, ठीक है। तो ये रहा पुदीने के बाद। प्रोपोगेशन की बात करूँ इसकी, इसकी गाइस प्रोपोगेशन बहुत ईजी है, बहुत। जो आपके यहाँ बाजार में धनिया आता है, बाजार में सॉरी पुदीना आता है, तो जो मार्केट में पुदीना आता है आप उसकी कटिंग लें और हेल्दी हेल्दी कटिंग लें। जैसे मान लीजिए ये वाली इस टाइप की हेल्दी हेल्दी स्टीम लें, ये देखिए ये थोड़ी सी हेल्दी है, तो इसको क्या करें आप कैंची से यहाँ से कट कर लें। और ये रहा इसकी नॉट्स एरिया, तो not area को अंदर डालते हैं और इसकी सारी लिप्स को रिमूव कर दें, बस टिप को छोड़ दें। तो ये क्या करेगा कि वहीं से अपना रूटिंग स्टार्ट कर देगा। ये बहुत ईजी है। और आपकी इसकी प्रोपोगेशन आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए ये है प्लांट का मेन प्लांट का, ये रहा मेरा, ठीक है। ये जो तना है इसको मैं क्या करूंगा, इसको मैं ऐसे यहाँ पे, ये देखिए ये ऐसे इसको मैं यहाँ पे इसको मैं क्लियर नहीं हो पा रहा एक्चुअली, ये देखिए इसको मैं इसी में क्या करूंगा, इसको मैं मिट्टी में, ये देखिए मिट्टी के अंदर इसको मैं प्रेस कर दिया। तो ये जो मेरा प्लांट है ये मिट्टी के अंदर टोटली इसको मतलब लेयरिंग कर दिया मिट्टी के अंदर प्रॉपर कह सकते हैं हम। तो ये मैंने लेयरिंग कर दिया इसके प्रॉपर, और 10-15 दिन बाद आप इसको कटिंग कर देंगे यहाँ से, तो आपका ये नया पौधा तैयार हो जाएगा। ये देखिए एक फिर मॉर्निंग ग्लोरी, मतलब मॉर्निंग ग्लोरी से मैं पूरा परेशान हो गया हूँ बहुत ज़्यादा। तो ये मॉर्निंग ग्लोरी, तो ऐसे ही आप क्या करेंगे 10 से 15 दिन में फिर ये ग्रो कर जाएगा, तो आप इसे कटिंग करके एक नए पॉट में लगा सकते हैं। तो मैंने, मेरे पास पुदीना सफिशिएंट तो नहीं है अभी इसको कटिंग ग्रो करके इसको मुझे बढ़ाना और प्रोपोगेट भी करना। तो ये ना आप प्रोपोगेशन के बाद इसे कटिंग के थ्रू लगा सकते हैं या फिर एयर लेयरिंग, कैसे भी आपको इसकी सीड्स भी आते हैं तो सीड्स से तो बहुत टाइम लगेगा। सबसे ईजी है कटिंग के थ्रू लगाना, बहुत अच्छे जर्मिनेट कर जाता है। तो अगर आपका कोई भी क्वेरीज हो इस प्लांट से रिलेटेड तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।